प्रणाम सभी को। लगभग चार साल पहले मेरे में थोड़ी सी जब चेतना आनी शुरू हुई, जिसको कहते हैं कि एक अवेकनिंग आना शुरू होता है, उससे पहले वैसे तो मैं डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे मेरे जीवन में परिवर्तन आए, क्योंकि एक बार मैं किसी साधु से मिला तो उसने मेरे को एक बात कही थी, अभी कुछ महीने पहले की बात है वो। उसने कहा था, बच्चा जिस रास्ते पे तू चल रहा है ना, बड़ा मुश्किल रास्ता है, मुझे खुशी है कि तू इस रास्ते पे चल रहा है। अरबों अरबों में से कोई एक होता है जो इस रास्ते को चुनता है। इतना आसान नहीं होता उस मोह माया को लात मारकर इस त्याग के जीवन को जीना, इस वैराग्य के जीवन को जीना। सच में मेरे भाइयों, देखिए ये मैं सिर्फ एक इस वैराग्य के रास्ते की बात कर रहा हूँ। चलो, चार साल पहले मेरे इस जीवन की, अध्यात्म के जीवन की शुरुआत हो चुकी थी। उस वक्त मैं प्लस टू क्लास में था। तभी से मैंने खोज करना शुरू किया, तभी से मैं बहुत अलग-अलग दार्शनिकों के बारे में पढ़ना शुरू किया। उससे पहले आप सभी को शुभकामनाएं कि चौथा दिन हमारा कंप्लीट होने जा रहा है। आज जो वीडियो आई थी उसको आप जरूर देख लेना। इस वीडियो के अंत में आपको मैं एक मूवी का नाम भी बताऊंगा, आप लोग जरूर देखना। और जो बातें मैं कहता हूँ ना, देखो एक तो होता है कि आदमी भाई आराम से घर पे बैठा, बड़ा सा उसका पेट है और सिर्फ ज्ञान बांट रहा है ना। नहीं, मैं जो भी बातें बताता हूँ उसमें आपको एक सच्चाई नजर आती होगी, मानो ना मानो। देखो समझदार है वो समझते होंगे मेरी बातों को। जो मैं ज़िंदगी जी रहा हूँ वही मैं संदेश आप लोगों तक पहुँचाता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं घर से आराम, घर पे बैठा आराम से सिर्फ उपदेश दे रहा हूँ, है ना। जैसे कि पीछे संदीप महेश्वरी की वीडियो आई थी तो काफ़ी लोग बोल रहे थे कि आप लोगों का एक क्या बोलते हैं उसको, प्रोपोगंडा है पैसे कमाने का। <laughs> जो जिस इंसान ने अपने, जिस माता ने उसको जन्म दिया उसको छोड़ दिया है, जो अपने परिवार को छोड़ चुका है, भला वो पैसों के लालच में ये सब काम करेगा क्या, है ना। हम तो उस परमपिता परमात्मा के वक्त हैं, बस जो वो वो करवा रहा है वो कर रहे हैं, हम तो उसके हुक्म में, जैसे श्री गुरु नानक देव जी कहते थे, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल, हम तो उसके हुक्म में चलते हैं। तो स्टोरी बड़ी है जो मैं आपको बताना चाहता था कि कैसे इस जीवन, इस जीवन में मेरा आना हुआ। लेकिन जो मैं आपको बात बताना चाहता हूँ वो ये है कि पिछले चार सालों से मैं बहुत लोगों से मिला, बहुत विद्वानों से मिला, बहुत आचार्यों से मिला, काफ़ी महान पुरुषों से मिला, काफ़ी योगियों से मिला, ब्रह्मचारियों से मिला, काफ़ी महान पुरुषों की जीवनियों के बारे में जाना। इस परमात्मा को समझने की, देखो परमात्मा अनंत है ना, उसको समझा नहीं जा सकता, लेकिन कुछ हम जितना जाने उतना जान सकते हैं। मैंने काफ़ी खोज की, बाहर की भी और अपने भीतर की भी। एक चीज़ तो मेरे को समझ आ चुकी है कि ये दुनिया है ना, ये ऐसी ही है। इसमें मात्र मात्र पॉइंटों में पॉइंटों में कुछ इंसान होते हैं जो घिसी पिटी ज़िंदगी को छोड़कर एक अलग चुनते हैं।
अलग रास्ता चुनते हैं। नहीं तो वही बात है कि 99.99 लोग हर जमाने में सोते रहते हैं। जो सोने वाले लोग मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी के समय भी थे, तब भी थे, तब भी ऐसा नहीं कि सभी लोग एक्टिव, सभी लोग ब्रह्मचारी ऐसे, तब भी भोगी लोग, आलसी लोग, ऐसे लोग आपको मिल जाएंगे। श्री गुरु नानक देव जी के समय भी ऐसे लोग थे, है ना। तो इस चीज़ को मैंने समझा कि ये पागल लोग ना हमेशा मिलेंगे आपको, है ना। इस संसार में कुछ लोग होते हैं, हर जमाने में वो रह, रहते हैं, है ना, जो अलग से हटकर कुछ अलग करते हैं। ऐसा ही देखो, जब मुगलों का जुल्म बढ़ता जा रहा था, कितना सत्यानाश हो रहा था यहाँ पर, कितना जुल्म, कितना बलात्कार, कितना उस वक्त जुल्म था, उस वक्त अलग से कहानी लिखी है ना श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने। तो जब महान पुरुषों की जीवनी पढ़ता हूँ, देखो आज़ादी के समय सब लोग सो रहे थे, कुछ लोगों को लेना देना नहीं था, उनमें से निकले चंद्रशेखर आज़ाद, है ना, चंद्रशेखर आज़ाद जी, राम प्रसाद बिस्मिल जी, शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी। इस ये चीज़ मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे आज आज लोग बोलते हैं ना कि ब्रह्मचर्य कुछ नहीं है, फालतू की चीज़ें हैं, तो मैं आपको ये बात कह के यही समझाना चाहता हूँ कि सोने वाले लोग हमेशा मिलेंगे, उनको सोना है वो सोते रहेंगे, है ना। तुम जागो और देखो, इसलिए मैं कहता हूँ, है ना, जागो मेरे मित्रों, ऐसे सो के ज़िंदगी मत गुजारो, है ना। एक मूवी चार साहिबजादे, मुझे उम्मीद है कि आप में से काफ़ी भाई लोगों ने तो ये देख चुके होंगे, शायद 2014 के समय में ये फिल्म आई थी, उसके बाद इसका दो दूसरा पार्ट आया चार साहिबजादे टू। देखिए मैंने आपको लोगों को शुरू में कहा था कि आप महान पुरुषों की जीवनियाँ पढ़े हैं ना। जीवनियाँ पढ़ने का अर्थ ये है कि हाँ आप उस देखो महान पुरुष क्या होते हैं, महान पुरुष उस परमपिता परमात्मा की परछाई होते हैं, उसके बच्चे होते हैं ना। उनको पढ़ना, उनके बारे में जानना, जाने कि उस परमपिता परमात्मा को जानना। इसलिए आप किसी भी महान पुरुष की जीवनी पढ़ें, अगर जीवनी जरूर पढ़े नहीं तो उससे संबंधित आप यूट्यूब मूवीज़ देखिए ना, क्योंकि मूवीज़ एक अच्छा माध्यम है उनको समझने का। बहुत मूवी तो उपलब्ध नहीं है क्योंकि बॉलीवुड भी बिकी हुई है, ये भी एक क्या कहें, इनका भी प्रोपेगेंडा है। अब इसको क्या कहें ना, यूथ को ख़राब करने का, इनको भी बड़ा बिजनेस करना है, तो बहुत कम मूवीज़ उपलब्ध हैं हमारे महान पुरुषों की। चलो मैं उनको भी स, दिल से धन्यवाद करता हूँ जिन जो लोग अपने जिन्होंने अपने महान पुरुषों के जीवन पर मूवीज़ बनाई हैं, फिल्में बनाई हैं ना। बहुत कम मूवीज़ उपलब्ध हैं। तो एनिमेटेड मूवी बनी थी चार चार साहिबजादे। इस मूवी इतनी अच्छी मूवी बनाई है ना ये, जाने कि जिस वक्त आपके मन में अर्ज आए ना तो ऐसी मूवीज देखा करो, आपका ना दिल पिघल जाएगा कि ये मैं क्या कर रहा हूँ। उन छोटे छोटे बच्चों को, अजीत अजीत सिंह, बाबा अजीत सिंह, जुझार सिंह, जोरावर सिंह, फतेह सिंह, है ना, चार साहिबजादे कैसे शहीद हो गए इस मिट्टी के लिए। और हम हैं आप हो, है ना, एक आम इंसान इंद्रियों से ऊपर ही नहीं उठ पा रहा। देखो, छोटा साहिबजादा सिर्फ छः से सात साल का था, बड़ा उससे जो बड़ा था वो आठ से नौ साल का था। इतनी छोटी उम्र में उनको एक बार आंखें बंद करके सोचना, दीवार में उनको एक छोटी सी दीवार में बंद कर दिया गया और उनका दम घुट के वो वहां पे शहीद हो गए, है ना। एक बार सोचना कि कितना कैसे छोटे छोटे बच्चे हैं ना, वो धर्म के लिए उस उन्होंने जुल्म के जुल्म के सामने झुके नहीं, वो उन्होंने अपनी मौत को स्वीकार किया। सोचो कि वो छोटी उम्र में इतना बड़ा बड़े काम करके चले गए और आप इतने बड़े होने के बाद भी अभी तक इंद्रियों के गुलाम हो। ऐसे महान पुरुषों के बारे में विचार किया करो, है ना, फिर अंदर से ऊर्जा उठेगी, अंदर से आपके अंदर फोर्स आएगी, वो वो फोर्स फिर आपकी जो जंजीरें हैं ना गुलामी की, कौन सी गुलामी की जंजीरें जो आपने बांध रखी है अपने आप को, जो अपने अपने आप को बांधा है ना, अपने इंद्रियों की गुलामी, वो टूट जाएंगी। महान पुरुषों की जीवन में बहुत हिम्मत होती है, बहुत बल होता है। जो बल आपके भीतर आएगा तो आप तोड़ दोगे उन जंजीरों को। तो इस मूवी का आप जरूर देखना। मुझे उम्मीद पता है कि बहुत सारे भाई लोग जो मेरी बातों को समझते हैं, जो मेरी बातों को मानते हैं, वो इस मूवी को जरूर देखेंगे। इसलिए मैं इस बात को इतनी बलपूर्वक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बड़ी जान होती है महान पुरुषों के जीवन में, है ना। पहला पार्ट और दूसरा पार्ट दोनों देखना, और दो जो देख चुके हैं पहले से, मैं कहता हूँ एक बार दोबारा देखना और कमेंट जरूर करना जिन्होंने पहले देख चुके और जो देखने वाले हैं। तो वादा करो कि आप इस मूवी को जरूर देखोगे, तो कमेंट में लिखना। काफ़ी सारी बातें मैंने कह दी छोटी सी वीडियोज़ में कि प्लस टू में मेरी इस जर्नी की शुरुआत हुई थी, कैसे मेरी ज़िंदगी में उस वक्त जागृति आना शुरू हुआ था, इस पर मैं एक बनाऊंगा वीडियो डिटेल में। चलो जल्दी हम इस पे जर्नी पे कदम बढ़ा रहे हैं, सब भाइयों के साथ ले, आ, लेकर चलने का प्रयास कर रहा हूं मैं। और सुना करो इन बातों को, है ना, जो फालतू की चीज़ों आप समय गुजारते हो ना, मत करो मेरे भाइयों। कहता हूँ ना, जब महान पुरुषों के बारे में पढ़ते हो ना तो आपको खुद पे एक आत्मग्लानि आएगी कि मैं कैसा इंसान हूँ। देखो कितने बड़े क्रांतिकारी, कितने महान महान पुरुष हुए हैं इस मिट्टी पे, कितना साधु महात्माओं ने जन्म लिया है इस मिट्टी पर और हमेशा होते रहेंगे, है ना। उनके बारे में आप जब जानोगे तो आपको अंदर से आत्मग्लानि आएगी कि मैं हूं कि तुच्छ इतनी कुंठित मानसिकता मानसिकता लिए बैठा और अपनी इंद्रियों की गुलामी नहीं छोड़ पा रहा, है ना। तो इस मूवी को जरूर देखना। सभी को शुभकामनाएं। चौथा दिन कंप्लीट होने वाला है, जल्द मुलाकात होगी फिर कल। अच्छी बात है, चलो कल पांचवा दिन आ जाएगा। उस परम पिता परमात्मा की तरफ कदम बढ़ाते रहें। अब डिटेल में एक वीडियो आएगी जिसमें मैं अपने जीवन के बारे में बताऊंगा। धन्यवाद।